दोस्तों, roland ने हाल ही में अपना sampling pad सीरीज़ का एक नया पैड लॉन्च किया है जिसका नाम है Roland S P D S X Pro। आज के इस वीडियो में हम इस पैड का थोड़ा डिटेल्स जानने की कोशिश करेंगे और ये भी जानेंगे कि ये पैड इंडिया में कब अवेलेबल होगा और इसका प्राइस कितना होने वाला है। नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरा इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Let's Play. अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर Subscribe करें, वीडियो को एंड तक देखें, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को Like करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। दोस्तों, roland का सबसे पहला sampling pad था roland S P D S। फिर इस पैड को अपग्रेड करके roland ने S P D S X के नाम पे एक नया sampling pad लॉन्च किया था जो कि बहुत पॉपुलर था। इस पैड का दो वेरिएंट था, एक था फोर जी बी इंटरनल स्टोरेज वाला वेरिएंट और दूसरा था सिक्सटीन जी बी जिसको Roland S P D S X special edition pad कहा जाता था। अब roland ने उसको भी अपग्रेड करके Roland S P D S X Pro के नाम से एक नया sampling pad लॉन्च किया है। कंपनी ने इस पैड को अपना sampling pad सीरीज़ का फ्लैगशिप पैड का दर्जा दिया है, यानी कि कंपनी के मानना है कि ये सबसे अच्छा sampling pad है। दोस्तों, आप में से किसी को अगर sampling pad क्या है ये नहीं पता हो तो आप ऊपर आई बटन में जो लिंक दिख रहा है वहाँ जाके इस वीडियो को देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा कि sampling pad क्या होता है। तो चलिए आप जान लेते हैं roland का ये जो नया sampling pad है Roland S P D S X Pro, इसके कुछ फीचर्स के बारे में। दोस्तों, इस नए पैड में भी पुराने S P D S X जैसा ही नौ पैड्स यानी कि डब्बे हैं, तीन तीन करके ऊपर से लेकर नीचे तक नौ डब्बे हैं, जिनमें से छः डब्बे थोड़ा बड़े साइज़ के हैं और ऊपर के तीन डब्बे छोटे साइज़ के होते हैं। लेकिन कंपनी की तरफ से बताया गया है कि इस नए पैड का जो ट्रिगर टेक्नोलॉजी है ये बहुत ही एडवांस्ड है और ऊपर वाले जो छोटे तीन पैड्स हैं जिन्हें टॉप रो शोल्डर पैड्स कहा जाता है, उनका रिस्पॉन्स पुराने वाले पैड के मुकाबले काफ़ी अच्छा है। पुराने S P D S X में पैड के साइड में एक एक करके लाल एल ई डी लाइट हुआ करता था, जबकि इस पैड में एक एक डब्बे के चारों तरफ लंबे एल ई डी लाइट्स जो कि मल्टी कलर्ड है ये आपको देखने को मिल जाएगा। इसके वजह से डार्क स्टेजेस में भी यानी कि अंधेरे में भी आप पैड्स को काफ़ी अच्छे तरह से देख सकते हैं। इस पैड में दोस्तों आपको एक बड़ा साइज़ का कलर डिस्प्ले मिल जाता है, 4.3 इंच का कलर डिस्प्ले आपको इस पैड में देखने को मिल जाएगा। इस पैड का इंटरनल मेमोरी दोस्तों S P D S X के मुकाबले डबल है, यानी कि उसमें सोलह जी बी था हाईएस्ट, इसमें आपको थर्टी टू जी बी यानी कि बत्तीस जी बी का इंटरनल स्टोरेज आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि एक बहुत ही ज़्यादा स्पेस है सैम्पल्स और फाइल्स रखने के लिए। इस पैड में आप सैम्पल्स को वेब AIFF और MP3 format में इंस्टॉल कर सकते हैं। दोस्तों, इस पैड में आपको एक स्टीरियो मेन आउटपुट देखने को मिल जाएगा और चार अलग-अलग मोनो आउटपुट आपको इस पैड में मिल जाएगा, जो कि इजी मिक्सिंग के लिए बैलेंस किया हुआ है। दोस्तों, इस पैड में आपको चार स्टीरियो एक्सटर्नल ट्रिगर इनपुट मिल जाएगा, यानी कि आप अगर चाहे तो एक्सटर्नल ट्रिगर के तौर पर चार और पैड्स या फिर कुछ एक्सेसरीज ऐड कर सकते हैं, या फिर आप चाहे तो उन चार स्टीरियो इनपुट को वाई केबल यूज़ करके आठ मोनो इनपुट में कन्वर्ट कर सकते हैं। तब आप टोटल आठ ट्रिगर इनपुट इसमें यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, इस पैड में आपको हाई हैट या फिर फुट स्विच के लिए एक अलग सा इनपुट आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों, आप अगर चाहें तो आप इस पैड को अपने कंप्यूटर से कनेक्ट करके भी इसको एडिट कर सकते हैं। इसके लिए एक dedicated S P D S X Pro app company की तरफ से दिया गया है, जो कि विंडोज़ और मैक दोनों ऑपरेटिंग सिस्टम में काम करता है। इस पैड में आपको 200 किट पैचेस मिल जाएंगे, जिनमें से 43 किट्स इरेजेबल प्रीसेट किट्स है, यानी कि ये है तो प्रीसेट किट्स, लेकिन इन्हें भी आप एडिट कर सकते हैं या इरेज कर सकते हैं, और बाकी एक सौ सत्तावन किट्स आपको ब्लैंक मिल जाएगा। दोस्तों, इस पैड में आपको ऑलरेडी डेढ़ हज़ार से ऊपर pre loaded high quality samples and sounds मिल जाएंगे ऑन बोर्ड। इस पैड में आपको 16 स्टेप पैड सीक्वेंसर फंक्शन भी मिल जाएगा। इस पैड में दोस्तों आप लोगों को ऑन बोर्ड इफेक्ट इंजन मिल जाएंगे, जिसमें आप चार चार इफेक्ट को पैरेलली यूज़ कर सकते हैं, और इसमें आपको साइड चेन कंप्रेशन का एक इफेक्ट भी देखने को मिल जाएगा, जिसको आप आउटपुट में भी राउटिंग कर सकते हैं। इस पैड में आपको बिल्ट इन मेट्रोनोम या फिर क्लिक आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों, इस पैड में आप काफ़ी बड़े सैंपल्स लोड कर सकते हैं। इसमें हाईएस्ट सैम्पलिंग फॉर्म दिया गया है 60 मिनट्स पर सैंपल, यानी कि एक घंटे का एक सैंपल भी आप इसमें स्टोर कर सकते हैं। इस पैड में हर एक डब्बे में आपको दो लेयर्स मिल जाएंगे, और इफ़ेक्ट्स की अगर बात करें तो इसमें आपको लेयर इक्वलाइज़र, लेयर ट्रांजिस्ट, 53 टाइप्स का मल्टी इफेक्ट, एक साइड चेन कंप्रेशन आपको मिल जाएंगे। दोस्तों, अगर डायमेंशन की या फिर साइज़ की बात करें तो ये पैड का size S P D S X की तरह ही है और इसका वज़न लगभग तीन किलो है। दोस्तों, ये सुनने में आया है कि ये पैड इस साल दिसंबर में या फिर 2023 के शुरुआत में ही इंडिया में लॉन्च कर दिया जाएगा, और इस पैड का कीमत लगभग अस्सी हज़ार से एक लाख रुपए के बीच में हो सकता है। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि ये पैड roland की एस एक्स पैड के कंपैरिजन में प्राइस और परफॉर्मेंस वाइज बेहतरीन साबित होगा? कमेंट में बताइएगा।